उत्तर प्रदेश में सरकार बनते ही योगी सरकार ने कहा था कि प्रदेश की सभी सड़कें गड्ढा मुक्त हो जाएंगी, लेकिन सरकार का यह वादा सिर्फ कागजों में ही सिमट कर रह गया। टूटी हुई सड़कें अपने बदहाली के आंसू बहा रही हैं। अभी तक यही नहीं पता चल रहा है कि गड्ढों में सड़क है या सड़क में गड्ढा। टूटी हुई सड़कें आए दिन दुर्घटनाओं को दावत देती नजर आ रही हैं। बीते माह अक्टूबर में सूबे की सरकार ने कहा था कि प्रदेश की सभी सड़कें गड्ढा मुक्त हो जाएंगी। टूटी हुई सड़कें सरकार के इस वादे को मुंह चिढ़ाती नजर आ रही। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में टूटी हुई सड़कों का यह हाल है तो अन्य जिलों के बारे में क्या कहा जाए। इसी मुद्दे पर हम बात करेंगे यहाँ के आने वाले राहगीरों से। आपका नाम?
विनय कुमार गुप्ता।
आपका रोज का यहाँ आना जाना रहता है?
नहीं, हफ्ते में 2, 3, 4 बार तो आना रहता है।
अच्छा जी, तो आप ये टूटी हुई सड़कों के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
अब ये मत पूछिए, इतना रिक्शा टूट जा रहा है जिसका जवाब नहीं है। अभी हमने कल ही वेल्डिंग कराया दी है, देखिए।
अच्छा जी, अच्छा जी।
ये चिमटा यहाँ टूट जाता है, कम से कम इतनी दिक्कत होती है कि क्या बताएं हम आपको।
फिर भी आपने इसकी किसी से शिकायत नहीं की?
अब शिकायत ये मानस गार्डन वाले हैं, इनका ऑफिस है इंदिरा नगर में, वहाँ से हमने कहा भी तो उन्होंने कहा काम चल रहा है, इधर की उन्होंने रोड बनवाई है इधर से, ये तो बोले अब क्या कह सकते हैं अब ये।
मगर इस पे किसी का ध्यान नहीं गया। जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो सर, आप इन सड़कों के बारे में क्या कहना चाहेंगे? जैसा कि हमारे सूबे की सरकार ने कहा था कि सभी सड़कें प्रदेश की गड्ढा मुक्त हो जाएंगी, लेकिन ये सड़कें तो अपनी बदहाली के ही आंसू बहा रही हैं, जिन पर कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
एक आदमी अगर ईमानदार है, एक चना भाड़ नहीं फोड़ सकता।
हाँ।
मोदी को मैं पसंद करता हूँ, लेकिन ये जो पूरा गवर्नमेंट सिस्टम है ना, ये भ्रष्ट है। सच बताऊं, 14 साल मैं सऊदी में रहा, ये जितने भी हैं ना, इन सबको पहले तो नौकरी से निकाल दो, सबकी 50 साल कर दो, उनको जिम्मेदारी दो, टास्क दो।
अच्छा जी। अच्छा
This one should be need to be complete, if they not should be kick out, fire it. ये होना।
जी, बिल्कुल आपने
हम इतने लूज हैं और इन 60-70 सालों में जो हमारा राजतंत्र रहा है देश का,
सर, सिर्फ कहने का मतलब ये है कि सबको ना अपनी अपनी ड्यूटी समझनी चाहिए और वो भी ईमानदारी पूर्वक काम करना चाहिए।
ये इससे नहीं काम बनेगा। ये तो हमें जब कोई जॉब करता है ना, उसे पढ़ाया जाता है, हम बड़ी सत्य निष्ठा ईमानदारी से करेंगे।
नहीं,
हमें पर मंथ उनका आकलन कि जो काम दिया गया उसका आउटपुट कितने परसेंट, इस हिसाब से सैलरी हो।
राइट सर, राइट सर। हाँ जी, हाँ जी।
सपोज करो उन्होंने बेसिक ज्वाइन की 50,000, अब उनमें ये वेरिएशन हो, आपका आउटपुट सही नहीं, 20,000 कटेगा, तो ज़्यादा ललक होगी कमाने की तो उन्हें आउटपुट देनी पड़ेगी।
जी बिल्कुल। और फिर ये भी सर, उनको हमेशा ये डर बना रहे कि अगर हम नहीं इतना हमारे आंकड़े ठीक से नहीं होंगे तो उतनी पेमेंट में भी कटौती हो जाएगी।
100%, 100%।
हाँ जी, हाँ जी सर, बिल्कुल।
जब चोट लगती है ना, तब असर होता है कि हाँ दुख हुआ आपको है कहीं सोशल क्या है।
मगर आप सर सड़क के बारे में बता दीजिए, अब आपका रोज का आना जाना रहता होगा, तो अब तो गर्मी है, मगर बरसात में आपको तो काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता होगा कि कहाँ गड्ढे वो तो दिख ही नहीं रहे होंगे आपको।
मैं बताऊं आपको, लास्ट ईयर बरसात का जब आप इधर से जाएंगे सारी एजेंसी वाली जो रोड है, मैं वहाँ सोसाइटी का कोषाध्यक्ष भी हूँ।
हाँ हाँ जी, हाँ जी सर।
व्यक्तिगत मिल करके कुछ लोगों से, 4-5 लोगों ने, हम लोगों ने बजड़ी वगैरह सब डलवाई। सरकार क्या कहूँ, नगर निगम को क्या कहूँ, किसको दोष दूँ, कहाँ कहाँ दोष दूँ। तो उसमें यही है कि हम स्वयं कितना कर सकते हैं, अपने पैसे लगा करके, 10 लोगों से मिल करके, ऐसे ही धीमे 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 बदलाव हो।
मतलब सर कुल मिला के आपके कहने का मतलब ये है कि सभी को अपने कार्य का अच्छे से निर्वहन करना चाहिए, तभी सर जी बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ।
सर जो आप ये टूटी हुई सड़कों से आए हैं, आपको इन पर क्या परेशानी होती है, मैं जानना चाहूंगी आपसे।
सबसे बड़ी परेशानी तो ये होती है ना कि गाड़ी के टायर हर छठे महीने बदलने लायक हो जाते हैं,
हाँ क्या? अच्छा जी,
है ना। और दूसरा, जो दूरी हम 10 मिनट में तय कर सकते हैं उस दूरी को तय करने में आधा घंटा लग जाता है। रात में कोई बीमार हो जाए तो उसको ले जाने में समस्या होती है। बड़ी परेशानियां हैं, बहुत सी परेशानियां हैं।
आपने इसकी शिकायत किसी से नहीं की?
पहले PWD वाले बनाते हैं, उसके बाद टेलीफोन वाले खोद डालते हैं, फिर सीवर वाले खोद डालते हैं।
अच्छा जी,
ये पहले PWD के बनाने से पहले इन लोगों से कांटेक्ट करके इनको पहले ये तय कर लेना चाहिए कि सीवर का काम पहले हो, पहले टेलीफोन लाइन का काम पहले हो, बिजली का काम पहले हो, उसके बाद में सड़क बने, तब तो सड़क कुछ दिन चले। और सड़क की लीपा पोती करने से काम नहीं चलेगा।
जी बिल्कुल जी। जी आपका नाम?
स्वामीनाथ त्रिवेदी बोल रहा हूँ।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you ma'am.
जैसा कि आपने देखा, स्वामीनाथ त्रिवेदी जी हमारे साथ थे। उन्होंने बताया कि सड़कें बनती बाद में है, पहले ही उखड़ जाती, क्योंकि कहीं टेलीफोन की लाइन खुद रही जिसकी वजह से सड़कें खोदनी पड़ती, तो कहीं सीवर की वजह से। उन्होंने कहा पहले PWD के अधिकारियों। सर मैं जानना चाहूंगी कि ये टूटी हुई सड़कों के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, आपकी क्या राय है?
बहुत दिक्कत करती हैं आने जाने में। ये सड़क बननी चाहिए जितना जल्द से जल्द आप लोगों के प्रयास से।
सर आपने कभी इसकी शिकायत नहीं की?
शिकायत का क्या सुनता कौन है? कोई सुन रहा है आजकल शिकायत से?
अरे फिर भी सर आपने प्रयास तो किया होगा,
हाँ, कहे तो हैं कई लोगों से।
क्योंकि अभी तो गर्मी है, अभी तो पता ही नहीं चल रहा है, पर दिखाई दे रहा है अभी तो, अभी कुछ दिनों बाद बरसात आ जाएगी, फिर उसमें तो आपको काफ़ी परेशानी होगा, क्योंकि पता ही नहीं चलेगा कि ये सड़कें हैं कि गड्ढे हैं।
नहीं नहीं, सही बात है, बनना चाहिए।
सर आपका नाम?
मेरा नाम राकेश कुमार।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। अभी इसी मुद्दे पर टूटी हुई सड़कों के बारे में हमारी बात राकेश जी से भी, उन्होंने कहा इन टूटी हुई सड़कों पर जल्द से जल्द कार्रवाई की, जल्द से जल्द इन पर मरम्मत की जानी चाहिए, जिससे इन पे आने जाने में किसी को कठिनाई ना हो।
क्योंकि ये टूटी हुई सड़कें दुर्घटनाओं को दावत देती हैं।
गड़बड़ है, गाड़ी इधर उधर अनबैलेंस होती है और अब उसके बारे में क्या कहा जाए।
तो सर, आपने इसकी शिकायत किसी से नहीं की?
शिकायत किससे करेंगे?
किससे करें? PWD से करिए, हमारे प्रशासन अधिकारी से करिए।
अरे हम लोग को मालूम नहीं है ना,
आपका नाम
RB Yadav.
क्या sir?
RB Yadav.
RB Yadav. मैं 2 मिनट आपका समय लेना चाहूंगी दादाजी, आप इन टूटी हुई सड़कों के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
हम का बताए, हमका कुछ नहीं पता, सब झूठ।
आपने मतदान किया है, आपका हक है, कुछ भी बता दीजिए क्या हाल है?
तो वो तो जो है कमल पर चले थे, कमल पर देना है और का।
नहीं, कमल पे देना, सुन तो लीजिए।
अब हमका ना ये पता।
ये कुछ भी नहीं कहना चाह रहे हैं टूटी हुई सड़कों के बारे में। हमें लग रहा है इनको कोई परेशानी नहीं हो रही है। वीडियो जर्नलिस्ट पूजा वर्मा के साथ मैं शिवानी वर्मा, लखनऊ।